आज की एपनी बिल उफ एक्षेंज की क्लास में हम करेंगे डिसॉनर उफ एक्षेंज के थी उसमें उसकी बिल उफ एक्षेंज से रिलेटिड बेसिक एंट्री स्कॉन में किया था कि जब बिल लिखा जाता है ड्राउ किया जाता है और एक्सेप्ट करते हैं और उसको किस तरिके से जो इच्पर है। उसको किस तराईके से ट्री ट्रीड कर सकता है। अप्टू दे मैचॉरिटी डेट अपने पास रखना या बैंक से डिसकाउंट कराना या अपने किसी क्राइटर को एंडोर्स करना तो किस तरीके से हम उसकी एंटरी करते हैं आज एक नेक्स टेप है दिसवनर अपते उसको आज हम करेंगे दिसवनर का मींस होता है जब मैचॉरिटी डेट पर जो ड्रॉई है जब उसकी फुल पेमेंट नहीं कर पाता किसी दिल की तो उसे हम कहते हैं दिसवनर अपते डिल इस केस में जो ड्रॉई डिसवनर अपते बिल्स के केस में हम उसको पहले उसकी रिवर्स एंट्री करेंगे उसके बाद यहां पर question में A, A is selling the Gurs to B for P 30,000, 30,000 रोपे की Gurs है, जो A ने सेल की है, A ने बिलने का, B ने उसा accept किया, this bill is for 3 months, T मैंने के रिदिल है, A ने उसको discount करा लिया, from the land 29,350 पीज में, जब यह discount करा लिया है, उसके बाद, on the majority ticket, this bill has been become dishonored, वो उसने, B है, he is unable to pay the amount of bill, और उसको dishonored है, तो यहां तब पर पर अग्रीज करते हैं, फिर आगे question को wait करेंगे, A, in the box of A, हमको अग्रीज करनी है पहले, A ने गुर्स को सेल किया, सेल करने के लिए, B account debit to sales, B ने गुर्स सेल की है, 30,000 पीज की, इसके बाद, A bill लिखेगा, और B को accept हो गया है, जो B ने accept किया है, B, our account debit to B, for drawing of the bill, of rupees 30,000, B, bill जो है, receivable की, bill receivable, A के लिए, एक asset हो गया है, उसको हमने debit कर दिया, और B become creditor, for the A, A के लिए credit हो गया, उसको हमने credit कर दिया, उसके पाद, A ने इसको discount करा लिया है, from the bank, तो discount कराने के लिए, bank account debit, discount charges account debit, to pay receivable, ये amount, 29,200, 250, ने कराया है, 750 का discount चार्च किया है, और हमारा 30,000 का bill, अब, suppose, ये bill, dishonor नहीं होता, complete amount, B, pay कर देता है, तो A के books में, कोई entry नहीं करते हैं, क्योंकि जो amount है, holder हो तो भी कौन है, bank, और उसके case में, एक bank को complete amount, इसका मिल जाता, लेकिन, आप कह रहे हैं कि maturity date पर, ये bill dishonor हो जाता है, आप dishonor होने के case में, जो holder of the bill है, वो drawer से अपना complete पैसा ले लेगा, यहां पर, देखे, बी, जब हमने बिल लिखा था, तो वो बी के पहले हमने पी से उसको, एक creditor उसको बनाया था, यहां पर, आप ये समझे कि जब dishonor की entry करेंगे, तो अब तक, बिल से related, जितनी भी entries होनी हैं, उनको रिवर्स करके लेगे, बिल से related, अभी तक, ये दो entries हो ही है, क्योंकि हमने बिल कैंसल करना है, यहां पर, बी आर को एकांट किया था, और यहां पर, बी आर को, प्रेडिट किया है, तो यह हमारा cancel हो गया, यहां पर, बैंक अकांट डेविट है, और बी, बैंक डेडिट है, तो entry हमार कैंसलेशन और बिल, बी को हमने फिर से, बी से अपनी 30,000 रुपीस द्यू कर लिये, और बैंक को हमने पेमें कर लिये, तो यहां पर इस तरीके से, यह कैंसलेशन के अंट्री होगे, या आप यह कह सकते हो कि अब तक, बिल से रिलेटिट जितनी भी एंट्री होई है, उनको को हमें रिवर्स करना है, तो यह डो एंट्री हैं जो हमारी बिल से रिलेटिड होई है, यहां पर बी आर और बी आर आपस में कैंसल होना है, जिसको कि हमें पेमेंट करनी पड़ेगी, तो हरे बैंक अंट्री होई से 30,000 रुपीस हैं आपर क्रेडिट हो जाएंगे, और बी जो कि फिर से ड्यू जिसको माउट हम कर देंगे, तो यह एंट्री हां की बिलाफ एक्षेंग से रिलेटिड, आगे बूर रहें कि on the dishonor, बी ने 10,500 रुपीस इंस्टंटली पे कर दिये, उसमें 500 रुपीस का इंट्रेस्ट है, 10,500 रुपीस तुरंट से एको मिवे हैं, बी बी ने 10,500 रुपीस जो मिले हैं, उनकी एंट्री करेंगे, और जिसमें से की 500 रुपीस हमारा इंट्रेस्ट का है, तो इंट्रेस्ट ड्यू होगा, इंट्रेस्ट किसकी इंकम है, एक ही, बी एकाउंट डैबिट, टू इंट्रेस्ट, यह हमें बिलको इंट्रेस्ट को ड्य कर दिया और जो cash receive हुआ है A को B ने पे किया है उसकी entry करेंगे bank account टेले bank या cash चीज भी form ने दिया हूँ 10,500 अब remaining amount देखे कितना है 30,000 का बिल था 10,000 पे कर दिये 10,500 के थे पर 500 उसमें से interest के है तो जो budget amount वो 20,000 बचेगा 20,000 के लिए B ने एक new bill accept किया है जो कि किस ने draw किया है A ने तो A फिर से एक bill draw करेगा जिसके भी हम entry करेंगे देखे इस टेल पर हम रख कर देता है और जो new भी लिखा जाएगा बिल्स रिसीविबल अउंट डियविट तो B 20,000 ये है for the drawing of the new bill अब ये जो second वाला bill है इसको A ने एंडोस कर दिया अपने एक रेडिटर को तो C को एंडोस करने के लिए इसके लिए इसके लिए कोई एंट्री नहीं करेंगे तो ये होगी in the books of A अब हम आते है in the books of B क्या एंट्री होगी दिखेंगे जो B है सबसे पहले गुर्स को purchase करेगा तो purchase करने के लिए purchase account debit किस से भी purchase किया A से ये गुर्स purchase करने के लिए एंट्री होगी second transaction था हमारा A ने भी लिखा था और B ने उसको accept किया था तो B अपने books में उस book को accept करने के लिए एंट्री करेगा A account debit to bills payable next हमारा transaction था A ने उसको bank से discount कराया था लेकिन up to the date of maturity A उसका push भी करेगा B की books में अब को एंट्री उसकी नहीं करेगे तो उस transaction के लिए B की books में को एंट्री नहीं होगी अब हमाता है maturity rate maturity rate में वो जो bill था dishonor हो गया था तो dishonor के लिए मैंने भी आपको बताया कि जितनी भी entries होई है उसको reverse कर देते हैं क्योंकि हमें वो bill को cancel करना है अभी तक bill से related यहां पर एक एंट्री होए B account debit to bills payable तो इसकी entry हो जाएगी bills payable account debit to A यह इसको हम इस तरीके से भी कह सकते है कि जो bills payable इनकी liability created ली थी अब जब जैसे ही वो bill cancel हो जाता है तो वो liability finish हो जाती है और जो A के लिए जो creditor है A वो फिर से arise हो जाएगा तो liability को finish करने के लिए हम ने bills payable को debit कर दिया और A creditor फिर से arise हो गया means फिर से A B की liability है कि A को रुपीज वो 30,000 पे करेगा तो bills payable account debit to A next हमोना transaction था कि on the dishonor of the bill A ने receipt किये थे 10,500 रुपीज जिसमें से कि 10,000 तो bill के amount में से और 500 रुपीज interest के थे तो interest is a expense for the B उसको पहले due करेंगे हो interest account debit वो किसको दे रहा है A को 500 रुपीज और cash इसने pay किया था B ने A को तो A account debit to cash या bank 10,000 500 रुपीज अब remaining amount was 20,000 उसके लिए हमें नया bill लिखा था नया bill A लिखेगा और उसको accept को रहेगा B ने जब accept किया तो वही simple अपनी bill को accept करने वाली entry A account debit to bills table 20,000 रुपीज के लिए next transaction था कि इस bill को A ने endorse कर दिया था to the C अब A उस bill को up to the maturity date कुछ B करेगा B के books में उसका कोई परेंट ने परेंगा तो उस endorse करने के लिए हम उसकी कोई entry नहीं करेंगी on the maturity date A ने receive कर दिया थे complete amount means B ने pay किया है और वह bill mature हो गया तो payment करने के लिए हम entry करेंगे bills payable account debit to cash or bank जिस भी तरीके से उसने pay किया होगा यह 20,000 rupees यहां पर pay होचाते है तो इस तरीके से आपने देगा कि कैसे हम entry करेंगे in the case of dishonor in the books of A and B yes next question देखे A ओड रूपीज B ओड रूपीज 60,000 and on the 1st January 2009 on the same day A ने दूप्या A bill of Rs. 60,000 at the 2 months and B रिटन the duly accepted तो यहां तर तर तुम्हारा simple question है कि B को pay करने है 60,000 rupees to the A A ने बिल लिखा और B ने उसको accept करा लिया A got the bill discounted यह भी हम प्याले कर चुके है कि उसको उसने bank से discount करा लिया at the rate of 15% before the bill was due for payment B told that he was unable to pay the full amount यहांपर आप एक बात को धिहान रखेंगे कि even अगर आपका 60,000 rupees का bill है और B means जो acceptor जो drawi है अगर वो 59,000 rupees तग भी देने के लिए तैयार है तो भी हमारा जो bill है वो dishonor हो जाएगा means कि जब तब complete amount एक एक रुपे भी की इसमें count नहीं लियाना चाहिए जब तब वो complete 60,000 rupees ही पे होगे तब ही वो order माना जाएगा otherwise हमको complete bill को dishonor करना पड़ेगा तो यहां पर B ने कहा कि वो पूर amount नहीं दे साथा and request it to accept 20,000 immediately 60,000 के बदले पहले तो हम bill को cancel करेंगे उसको dishonor करेंगे 20,000 उसने cash में तुरंत पे किया है and draw the new bill for the remaining remaining amount कितना बचा? 40,000 60,000 का bill का 20,000 हमें receive हो गए एक को receive हो गए और 40,000 का remaining amount के लिए एक new bill, renewal of the bill जो की नया bill है वो लिखा जाएगा together get a interest of 18% और जो नया bill हम लिखेंगे वो केवल 40,000 रुपीस का नहीं बलकि उसमें 18% पर हम के लिए 2 months का interest हम एड करेंगे वो amount जो combined होकर आएगा उसका bill लिखा जाएगा A agreed, इस सारे बाग के लिए A agreed हो गया है and the second bill बाग दूली met और जो second bill लिखा गया था वो complete हमारा मिल गया है theory mat हो गया है तो इनको हमें दौनों पार्टी इसकी बुख में record दरना है इस transactions को हम इस पोजिशन को एक सार करेंगे in the books of A एक पार्ट पर ना लेंगे और second second part पर और दौनों को similar tendency, दौनों की बुख को गंड़ीं करने में ये A की बुख है और ये B की सबसे पहले था हमारा 60,000 रुपीज का bill draw करना और जिसकों की बीने accept किया गया bill लिखने के लिए BR account debit to B और for the same transaction we will accept the bill और accept करने के लिए A account debit to bills payable बिल A के पास आ गया holder of the bill at this moment is A A के पास bill है बिल ने उसको bank से discount कराया entry आपकी होगी bank account debit discount account debit to bill receivable कितना amount होगा 60,000 रूटीज का bill है यह बार बिल 2 months का था और इसको 15% discount पर bank में चार्ज किया है 50,000 रूटीज का discount charges total 58,500 15,000 के discount charges और दिल आपका होगा 60,000 का जब A इस बेको discount कराया है there will be no entry for this transaction in the books of B यहां पर कोई नहीं होगी आपकी नहीं होगी अब आपकी maturity date आजाते है और maturity date पर B is unable to pay the full amount और उसमें 20,000 पे कर दिये अब 20,000 जो पे किये है उससे पहले हमें यह जो bill है उसको cancel करना है उसको dishonor करना है तो यहां पर पहले dishonor के लिए entry करेंगे मैं आपको पहले भी पताया था कि जब cancel करते है बिल को तो जिस भी party की books में जो भी आपके बिल से related जो भी entries होई है उनको हम reverse कर देते है तो यहां पर बिल से बिल cancel हो जाएगा है यहां पर bank account debit है और B को उने credit किया है बिल को फिल से B को B account debit to bank जो अपने discount charges हो उनको reverse नहीं किया जाएगा क्योंकि वो bank की income हो चुकी है उसको वो वाकिस नहीं देंगे तो B account debit to bank 60,000 अब देखिए इस dishonor के लिए B B account debit to A B B account debit to A Bills pay bill account debit to A यह बिल देखिए यह बिल देखिए अब A ने receive किया है 20,000 cash account debit यह bank account debit to B 20,000 और यह amount B pay करेगा to the A तो B की books में payment करने की entry हो जाएगी A account debit to cash pay यह bank pay किया है for the remaining amount remaining amount कितना बच्चा है हमारा? 40,000 rupees 40,000 rupees के लिए एक new bill देखा जाएगा but with an interest of 2 months देखे 40,000 rupees है उस पर आप 2 months के लिए बिल लिक होगे और कितने percent कर? 18% कर तो 1200 rupees का आपका interest आजाएगा पहले वो interest due कर लीजे इस interest is like income for the A जो की किसको पेगा दी है? B को तो B account debit to interest 1200 rupees और interest is a expense for B interest account debit to A 1200 rupees अब हम new bill लिखेंगे 40,000 अमारा amount remaining 1200 उसमें interest है 41,200 rupees के लिए new bill लिखेंगे बिल लिखने के लिए वो same bill है जाए पहला बिलो जाए बाद मिलो same BR account debit to B लेकिन यहाँ पर amount कितना आ जाएगा? new bill लिखने के लिए 41,200 और same way with B उसको accept करेगा accept करने के लिए A account debit to bill stable लेकिन अब हमारे नए bill के लिए amount कितना होगा? 41,200 आगे कि यह जो bill हमने लिखाता वो duty mat होगया on the majority date अब इसका amount जो है वो को पे करेगा? B और यहाँ पर amount इसको pay हो जाएगा bank account debit to bills receive 41,200 और for the payment payment किसको करने है B को B जो payment करेगा और बिल्स टेबर account debit to cash or bank bill of exchange and promise they are almost same thing बड़ उसे शिर्फ अंदर इतना होता है कि जो bill of exchange है वो draw करता है जिसको पैसे receive करने है वो order देता है B को B से पैसे receive करने है और B उसे accept कर लेता है उस order को मांग लेता है लेकिन in the case of promissory note इसको draw कौन करेगा जो promise दे रहा है जिसको पैसे pay करने है वो ही इसको draw करता है इन इस case B is a B B is promissory note है तो B ने इसको बनाया है means B को पैसे pay करने है B का promissory note है for P 70,000 which A had endorsed in the favor of C देखिए sequence क्या रहा कि सबसे पहले B ने एक promissory note बनाया और उसको किसको दे दिया A को दे दिया अब वो holder of the bill ही हम मान लेता है holder of the bill is A A को पैसे receive होने है A ने उसको C को endorse कर दिया वो bill किसके पैस चला गया A C के पास और on the maturity date वो जो endorse किया हुआ वो हमारा dishonor हो गया अब जब dishonor हो गया dishonor जब हुआ है वो bill तो उस समय उसका holder कान है C C को मने endorse किया था C के पास हो बिला अब C ने pay किये C ने not Republic से उसे noting कर आया और noting के लिए 1000 रुपीज उसके लिए चार्ज इसके किया है अब अब यह amount जो C है वो यह amount किस से receive करेगा from the door और अब कि उसे तो A से ही लेने थे उसने A से यह amount total receive कर लिया और accepts from B another bill और A ultimately अब यह पैसे किस से लिएगा B से तो B ने एक another bill लिखा है for the amount due plus interest properties 1500 हमें इनको A की books ने transactions को generalize करना है देखे यह हैं हमारी books of A हम A और B दौनों की books में कर लेता है इनने B भी किस तरहीं के transaction करेगा वो आपको clear हो जाएगा यह है यह है A की books and these are the books of B हमने जो questions start किया है वो and जब हमारा dishonor हो गया तब ही से start कर रहे है लेकिन उससे पहले क्या-क्या transactions होए होगे वो देखे पहले A ने उसको बिलकोप draw किया BR account debit to B amount is 70,000 रुपीज और B उस promise उसे promise करके निस accept करके A account debit to bills table 70,000 रुपीज एक्सेप्ट कर लिया हो वापिस से A के पास देश दिया A ने उसे C को endorse किया हुआ है C account debit Bill receivable C के पास चला गया 70,000 एंडोस करने के लिए B की बुक्स में कोई एंट्री नहीं होगी क्यूंकि up to the date of maturity B की कोई responsibility arise नहीं होती और maturity rate पर उसे payment कर लिए But on the maturity rate अब इस case में यहाँ पर holder of the bill को रोगया C. Bill किस के पास है? C के पास इसके पास, जो maturity rate जब आएगी तो payment किसको receive होगी? C को receive होगी लेकिन उस case में B ने उसमें अमांट पे नहीं किया और वो bill dishonor हो गया तो dishonor के लिए A अपनी मुक्स में देखी क्या एंप्रे करेगा फिर से repeat करता है कि in the case of dishonor जो भी आपकी अप्तक entries होई है relating to bill उनको आपको reverse करना है BR यहाँ पर cancel होगा यहाँ पर B को आपने credit किया हुआ है और C को debit तो B account debit to C 70,000 हमने हाँ पर लिख दिया लिखने चीज देखे इस entry को pass करके means bill को cancel करके हमने क्या किया है कि bill के उपर due कर दिये 70,000 rupees और C के उपर से अपनी responsibility ले लिए है कि हम C को pay करेंगे 70,000 लेकिन C ने 1,000 rupees noting charges भी पे किया है तो C को हमें सिर्फ भी 70 नहीं देने है हमें 71,000 देने है और B को यहां पर कितने पे करने पड़ेंगे 71,000 rupees पे करने पड़ेंगे तो for the noting charges भी हम इसको adjust करेंगे यहां पर आप इनको B account debit to C noting charges के साब 71,000 rupees से यहां पर अब यह रहिए यह दो चीज़े है एक तो किस person ने cash pay किया noting charges के लिए और दूसरा noting charges real में हैं किसके यह noting charges pay किया है C ने तो हमारे पास से cash नहीं गवाए तो हम इसे cash को credit यहां पर नहीं कर सकते और जिसने pay किया है उसको हमें credit किया कर दिया और नहीं यह noting charges real में A के है वो किसके है किसके pay करने है वो B के है तो हम यहां पर noting charges को की debit नहीं करेंगे क्योंकि वो हमारा खर्चा नहीं है वो A का नहीं है खर्चा इसलिए A अपनी books में उसे यहां पर noting charges debit नहीं करेगा A को सिर्फ करना कितना है जो amount due है और जो उसे pay करना है उस amount को इहां पर अब इस transaction के लिए cancel करने के लिए हम B की books पर आते है B ने अब तक एंडरी की है BP account debit यह A account debit to BP तो bills payable account debit कितने का बिधा 70,000 का 2 A लेकिन इसको A को कितना amount नहीं है 71,000 और 1,000 किस चीज का है noting charges का These are the real expenses of B और उसी की books ने ये खर्चा debit होना चाहिए तो यहां पर bills थे हमारे 70,000 के noting charges हो गए 1,000 के और A को जो इसने due की amount केगल 70 नहीं बल्कि कितना चाहरेगा 71,000 के इस तरीके से हम noting expenses की इस तरीके से entry करेंगे अब next transaction हमारे बताया हो था कि C ने complete amount from the A payment करेगा किसको payment करेगा C को तो C account debit to bank 70,000 उसने with noting charges उसको complete amount पे कर दिया यहां पर इसको payment आ गए कि इस transaction के लिए B को कोई मतब नहीं है आप तुरंत से वो एक new bill लिखेंगे जो कि with interest of Rs. 1500 होगा तो total amount कितना होगा? 71,000 पहले से ही है और 71 प्लस 1,500 72,500 का new bill लिखा जाएगा जिसमें कि Rs. 1500 रुपीस interest के है तो पहले interest को ड्यू कर देंगे B account debit to interest Rs. 1500 same interest ड्यू होगा B की बुक्स में interest account debit to A. 1500 and now new bill bills receivable account debit to B 72,500 71,000 पहले दें और फिर उसमें 1500 का interest कर देंगे हमने और यहाँ पर B उसको accept करेगा तो same way पुरानी वारी entry accept करने के लिए A account debit to bills payable 72,000 पहले और लास्ट रांजेक्शन है कि यह जो amount है अब हम यह मान के चलते हैं कि यह ड्यूली met हो गया on the maturity rate तो payment receive हो जाएगी A को और payment receive होने के लिए हम क्या इंटी करेंगे और यहाँ पर B उसके लिए payment करेगा बिल्स पेवल अकाउंट डैविट टू बैंक और बिल्स पेवल को डैविट करते ही उनकी एक liability जो अब तक ही बिल्स पेवल के नाम से वो फिनिश हो जागी है और किसी भी इसको फिनिश करने के लिए उसको डैविट कर देते हैं तो बिल्स पेवल अकाउंट डैविट टू बैंक तो इस तरीके से हां पर यह नोटिं चार्जिस की है इसको इस तरीके से करेंगे लिए अब देखे अब हम आते हैं नेक्स अपनी कंजर्पे ए एक्कमोडेशन बिल बिल अपनी को इसे हैं यह नोट अपनी कर्वेज़ो कि आपनी के यहकुष तरीके के होते हैं उसके बिल हुटेट कर में करता हैं नोट रराफने को सकते हैं याप नेक्सिरख क्रणीश कीड़ी पिल्स लिए बिल्स पूर बाइसारी कीशताया अब हम खोलते हैं तो कर थे जब हम एक बुस्टर की help करने के लिए जब भी किसी party को एक temporary time के लिए और छोटे time के लिए कुछ funds की ज़रूरत होती है तो उसके लिए जो बिल लिखे जाते हैं they are the accommodation bills उनमें accounting पर पर से आप देखो तो उसमें आप इसमें कोई भी difference ऐसा नहीं होता सेम जो accounting treatment हमारा trade bills का होगा सेम यहां कर दोगा लेकिन बस इसमें सिर्फ अंतर इतना है कि जो person बिल्को accept करेगा वही उसकी payment भी करता है विए पहले आपने accept कर लिया कि आप उसको दे रहे हो और last में वो amount आपको ही pay करना पड़ेगा ताकि दूसरा person उसको pay कर सके तो अब देखिए इसमें है A and B were in the needs of the funds टब दे दे लिए on the 1st January 2015 A ने एक bill draw किया on the B for rupees 4000 for three months अब यहां पर A ने draw किया है तो A के पास bill आ जाया और accept करेगा B और B ने उसको return कर दिया accept करने के बार and got it discounted from the bank अब जिसके पास bill है उसने 18% पर इसको discount करा लिया है Half of the proceeds were remitted to B अब देखिए जो accommodation bill है इनको एक अलग concept ना समझ कर हम अगर इस तरीके से का रहे है कि जो भी transaction आ रहा है उसकी entry जिस तरीके से भी होती है general entry उसको हम उसी तरीके से यहां पर generalize कर देए तो यह जादा बेटर देए अगर transaction यहां पर पढ़िए और उसको यहां पर general entry कर देजिए अब जो भी उनको पास amount आया था bank का उन्होंने उनको half of distribute कर लिया आपस ने half of the proceeds were limited to the B on the due date A sent the required sum to B A ने बाकी का जो भाउंता वो B को वापिस देज दिया और जिससे की उसने उसको भी को payment कर दिया अब इस transaction को हमें record करना है in the both parties A और B तौनों की books में हम इसे generalize करेंगे these are books of A and यहाँ परा B के entries करेंगे first step A ने draw किया है bill और B ने उसको accept किया है bill receivable account debit to B 4000 rupees के लिए और B की books में accept करने के लिए करेंगे A account debit to bills pay fourth होगे उसके बार next transition भा bill A के पास आगया accept होगे A ने उसको bank से बिस्काउंट करा लिया bank account debit discount account debit to bill receivable 4000 आपका bill है for the 3 months for the 18% परेंग 180 rupees का discount जाएगा total amount हमें receive होगा 3,820 rupees 180 का दिस्वामी पर 4,000 rupees bills के यहां पर इनकी बुक्स में इस transaction के लिए B की बुक्स में कोई angry नहीं होगी उसकी बात बूर रहे हैं कि जो यह amount 3,820 rupees जो एक और receive हुए कि दौनों को funds की जबुरत है दौनों को पायत नहीं उसने इसमें से half amount B के पास बेज दिया तो जो B receive करेगा तो जब जब किसी पार्टी कोई भी पार्टी cash pay करेगी और दूसी पार्टी receive करती है यह आया है B के पास B accounted capital cash B ने 2,000 rupees दिये है किसको B ने receive किया है A से यहां पर अब देखे कि जो discount है जो charges लगे है 108 rupees के जब उन्हें amount को half half बाटा है तो जो discount का amount है उसे भी यह लो half half बाट लेगे तो यहां पर 2 discount 9 rupees और इसको amount कितना मिलेगा 1 9 2 0 तो B के पास total 2,000 rupees चले गए लेकिन cash हमारे पास से सिरक इतना गया 1 9 2 0 और discount जो हुमें charge पे किया था जो इंकम मिले थे वो उसको charge हुमें B परदी कर दिया B को receive होंगे cash account debit इनको cash receive होगा 1 9 2 0 discount bear किया जाएगा discount debit 11 rupees और 2 A A से 2,000 rupees receive होगे अब उसके बाद on the maturity date B ने बाकी का amount बाकी कम तब 2,000 rupees भी किसको गेज दिया A ने भी बेचा है B को और ताकी क्योंकि बिल्कु पेमेंट किसको करनी है B को पेमेंट करेगा B ने accept किया है बिल्कु तो on the due date A send the remaining about 2,000 को उसे पहले भेज दिये और बाकी के 2,000 भी भी पहाँ पर उसको भेज दिये तो B account debit to cash 2,000 rupees और भीज दिये और इहां पर रेस रिसीव होजाएंगे Cash account debit to A अब complete 4,000 rupees पहले 2,000 आगे थे और 2,000 अब आगे B के पास complete 4,000 rupees आ चुके है जिससे कि यह अपनी जो में 4T पर जब बिल को पेमेंट करना है तो बिल की पेमेंट कर देगा उसको और कर देगा Bills Payable Account debit to cash यहां पर कोई भी रिसीव नहीं होगा क्योंकि बिल किस के पास है बैंक के पास और जब बैंक के पास बिल है तो older bill है बैंक है और बैंक को यह पेमेंट रिसीव हो जाएगी लेकि लिकिन इन दबूस ओप ए हम इस ट्रांजेशन के लिए को यह नहीं करेंगा तो इस तरीके से एकोमोडेशन बिल के केस में जो अमाउंट है वो हमारा यहां पर पहले तो एकसेप्ट किया और फिर बाद में उसी की पेमेंट कर दी और अमाउंट भी कमदी यहां पर रिसीव हो गया झाल